नमस्कार, सुदर्शन न्यूज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंजलि। बुलेटिन में सबसे पहले बात करते हैं आज संत श्री आसाराम बापू की तबीयत जेल में काफी खराब हो गई है। बापू की तबीयत बिगड़ने से भक्तों में काफी आक्रोश इस वक्त दिखाई दे रहा है। राजघाट से संसद मार्ग थाने तक विरोध मार्च कर रहे बापू समर्थकों को पुलिस ने संसद मार्ग थाने तक जाने से रोक दिया है। करीब बीस हजार समर्थकों ने विरोध मार्च कर निकाला है और विरोध लगातार इसका किया जा रहा है, तो जिसमें कई महिलाएं भी शामिल हैं। लेकिन पुलिस ने सभी प्रदर्शनकारियों को कश्मीरी गेट के पास रोक लिया है। आपको बता दें कि प्रदर्शन के दौरान पुलिस और समर्थकों के बीच झड़प हुई। बापू को करीब एक साल की से जमानत नहीं दी गई है, जबकि ऐसे ही कई मामलों में कई आरोपियों को जमानत दी जा चुकी है। अब प्रशासन पर भी सवाल उठने लगे हैं। गौरतलब है कि पिछले एक साल से राजस्थान की एक जेल में बापू को बंद किया गया है। वहीं जेल से रिहाई के लिए बापू ने कई बार कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है, लेकिन उनको जमानत नहीं दी गई है। तो एक बड़ा मुद्दा इस वक्त है कि उनको जमानत आखिर कब दी जाएगी और उसको लेकर लगातार उनके भक्तों में आक्रोश इस वक्त नजर आ रहा है। तो चलिए इसी पर ज्यादा चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुकी हैं सीमा हिंदुस्तानी, जो कि चले इसी पर ज्यादा चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस वक्त सीमा हिंदुस्तानी, जो कि एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, आरबी उपाध्याय जो कि सामाजिक कार्यकर्ता हैं, इसी के साथ सागर हमारे सुदर्शन संवाददाता जंतर मंतर से इसका जायजा लगातार ले रहे हैं कि किस तरह से भक्त वहां प्रदर्शन कर रहे हैं, किस तरह के हालात इस वक्त वहां बने हुए हैं। इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया से नैना कौशल हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जो कि बापू की भक्त हैं। चलिए सबसे पहले सागर आपका रुख करूंगी और आपसे जानना चाहूंगी कि फिलहाल की क्या स्थिति बनी हुई है वहां पर, क्या किस तरह का हालात वहां देखने को मिल रहे हैं। तो चलिए सागर जुड़ेंगे लगातार हमसे और जानकारी देंगे क्या स्थिति वहां पर बनी हुई है। लेकिन उसके इसी के साथ सीमा हिंदुस्तानी जी आपके पास आना चाहूंगी और आप, आपसे जानना चाहूंगी कि लगातार जिस तरह का आक्रोश देखने को मिल रहा है बापू के भक्तों में, उसको लेकर आप क्या कुछ कहेंगी?
जय भवानी, वंदे मातरम जी। मैंने पहले भी दो बार सुबह ऐसे यही बात कही, अब भी यही कहती हूँ। आक्रोश तो था, दिल में था, तो वो सड़कों पे क्यों नहीं उतरा? एक साल तक ये घरों में ही क्यों रहा, दिल में ही क्यों रहा, दबा क्यों रहा? अभी आक्रोश को दबाया तो देख लीजिए अपने गुरु का हाल क्या हो गया। तो इस ये आक्रोश तो बहुत कम है, जिस हिसाब से उनके पूजा, उनके भगत थे, जिस हिसाब से उनके बच्चे थे, करोड़ों के तादाद में उनके बच्चे थे, तो वो सब अभी उनका आक्रोश कहाँ न, है छुपा हुआ है, अभी तक उनका तो नज़र नहीं आया। ये तो बहुत कम है। ये मुझे ये मुझे सही आक्रोश नज़र नहीं आ रहा। मीडिया को आ रहा होगा, आप लोगों को आ रहा होगा, मुझे इतना ज़्यादा तादाद में नहीं लग रहा तो जितना मैं चाहती हूँ।
जी। तो आपको लगता है कि और भी संख्या में लोगों को घरों से बाहर निकलना चाहिए और लगातार प्रदर्शन करना चाहिए बापू की रिहाई को लेकर?
बिल्कुल जी। जो लोग अपने दुखों को लेके बापूजी के पास जाते थे, जिनके आंसू बापूजी दिन रात पोंछते रहे और जिनके क्या क्या ये इतने थे, बीस हजार होते थे, उनके एक एक प्रोग्राम में लाखों लोग होते थे, उनके एक एक उसमें बुलावे में लाखों लोग आते थे, क्योंकि उन, तब उनके अपने मतलब होते थे।
जी। जी।
आज मुझे बापूजी को भी दिखा, हमें भी, हम सबको दिखा कि असल में तो भगत बहुत कम निकले उनके।
जी। चलिए सीमा जी, आपके पास आऊंगी और चर्चा जारी रखेंगे, लेकिन फिलहाल मैं जो ऑस्ट्रेलिया से नैना कौशल इस वक्त हमारे साथ जुड़ी हुई हैं उनसे जानना चाहूंगी। नैना जी, क्या लगता है कि जो प्रदर्शन लगातार लोगों से लोग कर रहे हैं बापूजी के समर्थन में, उनको जेल में डाला गया और उसको लेकर विरोध जो है लोगों का दिखाई दे रहा है, उसको लेकर आप क्या कुछ कहेंगी?
मेरा एक्सपीरियंस बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है जो मेरे साथ हुआ।
जी।
गुरुदेव की कृपा ने मेरी जान बचाई। चौदह फरवरी 2009 को मेरा विवाह हुआ था और 16 मार्च 2009 को मेरे पतिदेव के साथ सिडनी आ गई और डेढ़ साल के अंदर ही मेरे को 27 सितंबर 2010 को मॉर्निंग साढ़े दस बजे ब्रेन हेमरेज हुआ, यानी कि मेरे दिमाग की नस फट गई थी।
जी। जी।
हेलो।
हाँ जी सीमा जी, हम आपको सुन पा रहे हैं, आप बोलिए।
जी, और मेरे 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 को ब्रेन हेमरेज हुआ था 27 सितंबर को और I have 16 major surgeries, मेरे 16 ऑपरेशन हुए, बहुत ही भयंकर, बहुत ही हॉरिबल सर्जरीज थी।
नहीं जी, ये सीमा जी नहीं बोल।
दो ब्रेन सर्जरीज थी, नाइन हेड सर्जरी थी और टोटल 16 कुल मिला के बीच में प्लास्टिक सर्जरी। इतनी वर्स्ट कंडीशन में थी मैं, जब मेरा अ, तीन बार सिर कटा, मेरी खोपड़ी में आपको दिखाती हूँ, इतना बड़ा साइज, ये इतना इतना मेरा सिर काटा डॉक्टर्स ने और मेरी जान बिल्कुल भी बहुत खतरे में थी।
जी।
तो उस समय वेस्टमीड हॉस्पिटल, सिडनी का Westmead public and private hospital में मेरी आ, मेरा ट्रीटमेंट हुआ और वेस्टमीड हॉस्पिटल में के उस रूम में जहां मुझे रखा गया था, वहां मैंने गुरुदेव से प्रार्थना की सूर्यदेव को देखते हुए, हे सूर्यदेव, गुरुदेव मेरी रक्षा कीजिए, बापू आप मेरे पास आ जाइए, आप ही मेरी जान बचा सकते हो।
जी। जी।
और देखते ही देखते सूर्यदेव में से बापूजी प्रकट हुए, हॉस्पिटल में गुरुदेव प्रकट हुए और बापूजी सूर्यदेव में से उन्होंने बाहर आए और इतना विशाल रूप लिया उन्होंने, और देखते-देखते मैं मैं उनको बस देखे जा रही थी और हॉस्पिटल के जिस कमरे में मैं थी, वहाँ बापूजी आए, बापूजी ने लेफ्ट हैंड से आशीर्वाद मुद्रा दी, आशीर्वाद दे रहे थे और राइट हैंड में बापूजी ने ढेर सारी मालाएँ पकड़ी हुई थी।
जी। जी।
ये मेरा एक्सपीरियंस है, ये बिल्कुल सच ऐसा हुआ और मे मेरे पास एक-एक डेट्स नोट है मेरे पास।
जी। जी।
और बापू ने वहाँ पे आके मेरे से पूछा, हॉस्पिटल सूर्यदेव में से बापूजी प्रकट हुए और हॉस्पिटल में जिस रूम में मैं थी, वहाँ पे आके मेरे से पूछा, बेटी क्यों रो रही है?
जी।
तो मैंने बापूजी से पूछ कहा बापू मेरे सिर कट रहे हैं, मेरे 4 ऑपरेशन हो चुके हैं, अब 5वाँ होने जा रहा है। तो तो बापू ने मैंने बापू को बोला बापू डॉक्टर्स कह रहे हैं तुम तुम्हारी जान खतरे में है, तुम मुश्किल है तुम्हें बचाना।
जी।
बापूजी ने उस वक़्त सूर्यदेव में से प्रकट होके 7 दिसंबर 2010 को गुरुदेव सूर्यदेव में से प्रकट हुए और मेरी उन्होंने रक्षा की, मुझसे बातें की।
जी। चलिए सीमा जी, आपका जो एक्सपीरियंस है उसकी बात हम लगातार आपसे करते रहेंगे, लेकिन आरबी उपाध्याय जी आपके पास आना चाहूंगी।
हेलो?
आपने सीमा जी को इस वक्त सुना, आप इसको लेकर क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, मेरा सोच बिल्कुल इस मामले में डिफरेंट है। ये सब कुछ जो कुछ भी हुआ बापू के साथ बड़ा आसान है, भी संतों के साथ कुछ भी कर लीजिए, भी Hindu समाज है कुछ बोलेगा नहीं। किसी दूसरे संप्रदाय के संत के साथ अगर ऐसा होता है, किसी मौलवी के साथ, किसी मौलाना के साथ, भी इससे ज़्यादा मैं देखता हूँ कि जो हमारा आ, ये जो शाही इमाम है, इनके खिलाफ इतने सारे केसेज हैं, पुलिस अरेस्ट नहीं करती, कोई एक्शन लेने की हिम्मत नहीं है कि भी जाके आप उसके खिलाफ कोई एक्शन लेने कुछ बोल भी दें।
जी। जी। जी।
ये शुरू से रहा। हमारे पहले भी ऋषि मुनि थे, उन्हें तपस्याएं नहीं करने दी जा सकती। राक्षस भंग, राक्षस थे कौन भाई?
जी।
राक्षस यही लोग थे जो लोग आजकल साधु संतों को परेशान कर रहे हैं, साधु संतों को कुछ नहीं करने देते। भाई देश में एक कानून होना चाहिए।
आरवी आरवी उपाध्याय जी, आपको बीच में रोकना चाहूंगी, आपसे जानना चाहूंगी कि आपको क्या लगता है कि इसके पीछे ऐसी कौन सी वजह रही है कि एक साल हो गया बापू को, अभी तक उन्हें जमानत नहीं मिल पाई है और इस तरह की जो परिस्थिति इस वक्त बनी हुई है, इसके लिए अगर मैं संक्षेप में आपसे कहूं तो कौन इसके लिए जिम्मेदार है?
देखिए, राजनीतिक षड्यंत्र, अदरवाइज देश में एक कानून होना चाहिए।
जी।
सेम केसेज में बहुत सारे लोगों को, भाई तरुण तेजपाल को जमानत मिल जाती है, क्यों मिल जाती है? उनके ऊपर केस नहीं था, बाकी सब लोगों को जमानत मिल जाती है, कोई एक्शन नहीं होता। और एक साधु इतना भी बुजुर्ग संत, उसको आपने इतने एक साल से जेल में रखे हुए हैं, उसके लिए क्या अलग कानून है?
जी।
उसके लिए अलग कानून है। देश में एक कानून होना चाहिए, संतों के लिए भी, आम नागरिक के लिए भी, कोई भी है, किसी भी धर्म का, किसी भी संप्रदाय का है।
जी।
यहाँ क्या होता है, जितना भी है भी Hindu संतों के साथ अलग व्यवहार होगा।
अरे इनको तो एक बार कोई Hindu संत या Hindu साध्वी इनके तो ग्रिप में आ जाए, ये तो उनको मार के ही छोड़ते हैं, ये तो ऐसे लोग हैं।
जी। जी। जी।
ये सब क्या है? मुस्लिम तुष्टिकरण है। मुस्लिम तुष्टिकरण के लिए किसी भी साधु संत के ऊपर किसी को वो डाल दो, ठीक है, इन्हें लगता है कि भी वहां से हमें वोट मिल जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है।
जी।
अगर मान लीजिए कुछ भी, तो इतने लाखों करोड़ों फॉलोअर हैं, इतने सारे अनुयायी हैं, अगर उस
लोग अब इतने पागल नहीं है, लोग अब जाग रहे हैं।
जी।
संत के पास कुछ नहीं था, ऐसी
लेकिन लेकिन आरबी उपाध्याय जी, आपको क्या लगता है कि प्रदर्शन से हल निकल जाएगा सारी चीजों का? क्योंकि प्रदर्शन तो लगातार भक्त करते आए हैं।
शुरुआत हुई है, शुरुआत हुई है,
नहीं, प्रदर्शन से एक समर्थन निकले, मेरी भावना है, व्यक्त करने का
जी जी
शुरुआत तो हुई है।
अधिकार तो मुझे है। मानो उनके जो फॉलोअर हैं, जो उन्हें फॉलो करते हैं, उन्हें अभी संत मानते हैं, उनको भी तो अधिकार है अपना भावनाएं प्रकट करने का।
जी
भाई लोकतंत्र में सबको अधिकार है, तो इनको भी अधिकार होना चाहिए।
जी
कोई गलत क्या कर रहे हैं, इससे पहले करना चाहिए उनको।
अरे पुलिस पुलिस डंडे मारती है, पुलिस डंडे मार के भगाती है इन लोगों को। ये शांति से मुंह, कल मुझे परसों मुझे मिले वो शिवाजी भाई और साथ में उनके साथ कहते बहन मुंह बंद करके वहां पे गांधी जी के बंदर बन के वहां पे बैठना है ऐसे ऐसे करके, तो हमें कुछ नहीं होगा, अदरवाइज वो हम मारेंगे।
जी
अरे शर्म करो पुलिस वालों, शर्म करो, यहाँ के सिस्टम शर्म करो ना।
भी लाखों करोड़ों लोग संत मानते हैं, तो कुछ न कुछ तो था समाज के प्रति।
आप लोगों ने गूंगे बहरे और अंधे बना रखा है इस देश के नागरिकों को। अरे कुछ बोलने नहीं देते, सच बोलने नहीं देते, झूठ लिखने के पैसे देते हो, झूठ बोलने के पैसे देते हो, शर्म करो।
जी।
भी बोलना के पहले कह चुका हूँ,
सीमा जी, सीमा जी, आपके हिसाब से, आपके हिसाब से क्या चेंज किया जाना चाहिए? आपको जिस तरीके से लग रहा है कि पुलिस प्रशासन की ओर से लगातार कार्रवाई लोगों पर की जाती रही है और की जा रही है, ये आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि क्या कदम उठाया जाना चाहिए?
जैसे मैंने कई सालों से मैं देख रही हूँ ना, जो Hindu संतों के ऊपर एक से एक अटैक हो रहे हैं और सब गलत साबित हो रहे हैं, और ये बेशरम मीडिया जो है, बिकाऊ मीडिया जो इतनी गंदी और घटिया बातें लिखता है, पहले तो इनको कंट्रोल में किया जाए, इनको पकड़ पकड़ के जेलों में फेंका जाए, ठीक है ना, और दूसरा स्पेशल कानून बनाए जाएं।
जी।
हमारे देश के संत संत हैं जो विख्यात संत है, नहीं सुन बात बोलने, जो विख्यात संत है उनके सुरक्षा के लिए अच्छे स्पेशल, क्योंकि अगर किसी
चलिए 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 सीमा जी, सीमा जी, सीमा जी, आपको रोकना चाहूंगी आपको। जी जी जी। चलिए चलिए सीमा जी, आपकी प्रतिक्रिया रखने का मैं आपको समय जरूर दूंगी, लेकिन फिलहाल हमारे संवाददाता सागर इस वक्त जुड़ चुके हैं, उनसे जायजा लेते हैं किस तरह की स्थिति अभी फिलहाल जंतर मंतर पर बनी हुई है। सागर, आप वहां ग्राउंड जीरो पर इस वक्त डटे हुए हैं, क्या लगता है कि लोगों में किस तरह का आक्रोश इस वक्त देखने को मिल रहा है, क्या स्थिति वहां की बनी हुई है?
अंजलि, अपना सवाल जरा दोहराएं।
जी सागर, मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि किस तरह की स्थिति फिलहाल जंतर मंतर पर बनी हुई है, प्रदर्शनकारी जो है बापू के भक्त इस वक्त वहां डटे हुए हैं, किस तरह का आक्रोश उनमें इस वक्त नजर आ रहा है?
अंजलि, जिस तरह से सुबह राजघाट से करीब सुबह ये जो था विरोध प्रदर्शन ये शुरू हुआ था और इतनी बारिश के बावजूद भी मैं बता दूं करीब पाँच से छह हजार के करीब यहाँ पर बापू के जो समर्थक थे वो यहाँ पर अब जंतर मंतर इकट्ठा हो गए हैं।
जी
उससे पहले पार्लियामेंट स्ट्रीट थाने के बाहर जाकर हालांकि पुलिस से बीच में नोकझोंक भी हुई, काफी झड़पें भी हुई, उसके बाद जाकर अब इनका जो कारवां था करीब पांच से छह हजार यहाँ पर जो हुजूम था आज सड़कों पर जिस तरह से उमड़ आया था, बापू की आखिरकार रिहाई कब होगी, क्यों नहीं बापू की रिहाई हो रही है, जिस तरह से बापू की बताया जा रहा है तबीयत भी अब खराब हो रही है, तो जिस तरह से यहाँ पर अब उनके समर्थक जो थे वो आज सड़कों पर आ गए। पूरा एक साल हो गया है अब आज बापू को जिस तरह से, तो तमाम जो समर्थक थे उनके आज जिस तरह से राजघाट से लेकर जंतर मंतर तक का उनका एक मार्च था वो निकाला गया और बारिश के बावजूद भी जो उनके समर्थक थे वो डटे रहे। और आप जिस तरह से पार्लियामेंट स्ट्रीट थाने के बाहर हालांकि पुलिस ने जो समर्थक थे वो संसद भवन का घेराव करना चाह रहे थे, लेकिन जिस तरह से पार्लियामेंट स्ट्रीट थाने के पास ही उनको पुलिस ने रोक दिया गया।
जी।
अब जो उनके समर्थक है, मैं बता दूं कि जिस तरह से मैं कैमरामैन से कहूंगा कि दिखाए, एक मंच लगाया गया और यहाँ पर जो उनके समर्थक हैं वो जंतर मंतर पर आके बैठ सकते हैं। पूरी जो यहाँ पर उनके समर्थक थे वो
यहाँ पर लगातार जो स्थिति बनी हुई है उसके लगातार हालात हम सागर से जानते रहेंगे। सीमा हिंदुस्तानी जी, संक्षेप में आपका कमेंट जानना चाहूंगी, आप क्या कुछ कहना चाहती थी इस पूरे मामले को लेकर?
पहली बात तो ये, मेरी जो बहन, शायद इनका नाम भी सीमा ही है, सिडनी से, जो ऑस्ट्रेलिया से है, इन्होंने अपना एक्सपीरियंस बताया, तो मैं भी बता दूं कि कुछ साल पहले मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था।
जी।
मेरी तबीयत इतनी ख़राब थी कि डॉक्टर ठीक नहीं कर पा रहे थे। मेरी तबीयत, मेरी सारा परिवार एंड मेरे भाई बहन, मम्मी, सब मेरे पूरी फैमिली बहुत परेशान थी और समझ नहीं आ रहा था उनको क्या। तो ऐसे ही मेरे आ, कमरे में भी बापूजी की तस्वीर बनने लग गई थी, मेरे बेड के सामने जो एक सीनरी लगी हुई थी। तो मैंने किसी को बताया नहीं था सिवाय अपनी आ, अपनी फैमिली के। तो <clears throat> उसके बाद वही सीनरी मैंने बापूजी के एक आ, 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 जैसे इनका जो सभा होती है उनके पीछे मैंने देखी, वो मेरी सहेली साथ थी तब, उसने भी देखी मैंने भी देखी, उसके घर हमने चाय पीते हुए, तो मैंने नोट किया। तो मैंने अपनी फ्रेंड को फिर बताया ये सारी बात कि ऐसे ऐसे मुझे रात को बापूजी दिखते हैं। और मेरी उस टाइम भी तबीयत इतनी ख़राब थी, मैं सिर्फ अपनी एक फ्रेंड के घर ही जाया करती थी, ज़्यादा मैं घूमती फिरती नहीं थी। तो उसने कहा हाँ ये तो बिल्कुल तुम्हारे वही सीनरी है जो तुम्हारे बेडरूम में लगी है और इसी में बापूजी, मैंने कहा मुझे नज़र आते हैं उनकी फ़ोटो। मैं तब इतना इनको जानती नहीं थी, मेरे घर में सिर्फ एक इनकी मैगजीन पड़ी हुई थी जो मैंने ऐसे ही साफ करते करते देखी, तो फिर मैंने इनकी शक्ल जब मिलाई तो मैंने कहा ये तो वही दिखते हैं।
सीमा जी, मैं चाहूंगी आप संक्षेप में अपनी बात को पूरा कर दें क्योंकि समय बहुत ज्यादा है।
मैं नहीं नहीं आप संक्षेप में ये संक्षेप में ही कर रही हूँ मैं बात। तो उसके बाद अ, अ, जो मैंने फिर उसकी वीडियो ढूंढी, मुझे मिली नहीं। और भी कई ऐसे चमत्कार हुए, ये तो एक चमत्कार, ये तो एक चीज़ थी ना, और भी कई ऐसी, ऐसे ही नहीं मैं उनके लिए यहाँ बैठी हुई हूँ, ऐसे ही नहीं मैं अपनी बात को रख रही हूँ।
वाकई जी चलिए, ऑस्ट्रेलिया से इस वक्त नैना जी जुड़ी हुई है। नैना जी, आपसे जानना चाहूंगी कि जिस तरीके से बापू के प्रदर्शन लगातार यहाँ पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, बापू के भक्त लगातार इस तरह का प्रदर्शन कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि किस तरह की कार्रवाई इस पूरे मामले में की जानी चाहिए? संक्षेप में आपसे भी एक कमेंट जानना चाहूंगी।
गुरुदेव के लिए तो जो कुछ जैसा उनके भक्तजन कर रहे हैं, ये तो बहुत बड़े हाई लेवल पे बहुत स्ट्रांगली इस, इसका प्रदर्शन होना चाहिए और गुरुदेव को जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी उनके बच्चों के बीच, हम सबके बीच में आना चाहिए।
जी
और हम पिछले एक साल से, दो साल से देख ही रहे हैं, 2008 से ही स्टार्ट हो गया था ये सब षड्यंत्र का जो बनाने वा-, ये जो कुछ आज उन्होंने नया रूप दिया, ये सब तो पहले से हो रहा है, ये बहुत पहले से ही इसके खिलाफ हम सबको सामने आना।
जी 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 वाकई ये बहुत पहले से हो रहा है और इसमें कोई कड़ा कदम इस वक्त उठाने की बहुत जरूरत है।
आरबी उपाध्याय जी, आपसे एक छोटा सा कमेंट जानना चाहूंगी कि क्या ठोस कदम इस पूरे मामले को लेकर उठाया जाना चाहिए?
इसमें देखिए, एक बुजुर्ग संत हैं और समाज में उनकी एक प्रतिष्ठा है, उनके बहुत सारे अनुयायी हैं। जैसे और लोगों को जमानत दी गई, इनको भी जमानत दी जाए, उनको अपना एक स्वास्थ्य के लिए वो किया जाए, उनके जो फॉलोअर्स हैं उनके बीच में आने दिया जाए, उन्हें अपना पक्ष रखने दिया जाए।
जी
भी ऐसी।
चलिए, वाकई अपना पक्ष रखना दिया जाना चाहिए और ये हमारे संविधान में भी लिखा हुआ है कि अपना पक्ष हर किसी को रखने की इजाजत उसे दी गई है, अपना पक्ष हर कोई रख सकता है।
अरे पक्ष तो रखते हैं, पक्ष को सुनते कहाँ हैं? पक्ष।
चलिए, आप सभी लोग हमारे साथ जुड़े, आप सभी ने अपने अपने विचार रखे, अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दी, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सागर, आप जुड़े और आपने जंतर मंतर का जो जायजा लिया, तमाम प्रतिक्रियाएं आपने वहां की दी, उसके लिए आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो इसी के साथ हम बताना चाहेंगे कि प्रदर्शनकारी लगातार डटे हुए हैं, लगातार विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है और बापू को लेकर कोई सख्त कदम उठाया जाए इसकी लगातार पहल करने की बात की जा रही है। तो इस विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। खबरें लगातार जारी हैं, आप देखते रहिए सुदर्शन न्यूज़। जय हिंद।